राजिस्तान ग्राम पंचाय महासंग के बैनेर तले आज तमाम जिला मुख्यालियों पर जिला कलेक्टर के माध्यम से मुख्यमंद्री को ग्यापन सौपा गया इस ग्यापन में बताय गया कि ग्राम सेवक पिछले कई वशु से 6000 मांदे पर काम कर रहे हैं जिससे उनकी आजिवी का नहीं चल पा रही और इसी बीच 70 ग्राम सेवकों ने विबिन कारणों के साथ ही आर्थिक ठंगी के चलते आत्मात्य भी कर ली है इसलिए सरकार से मांग की जा रही है कि वह जल्दी ग्राम सेवकों का वेतन बढ़ाकर 24,000 तक करें जिससे कि उनकी आज इवी का चल सके ग्राम सेवकों का कहना है कि सरकार ने बनने से पहले सभी ग्राम सेवकों को आश्वास किया था कि वह सभी को पर्मानेंट करते वे उनका मान दे बढ़ाएंगी लेकिन सवा साल बीतने के बावजूद भी अब तक इस पर कोई कारवाई नहीं की गई जिसके चलते सभी ग्राम सेवकों में रोश व्यापत है इसलिए आज यह ग्यापन दिया गया है आगामी दिनों में आनोलन को और तेज किया जाएगा जीउट का निर्वान कर रहे है लेकिन अब हमारे आर्तिक इस्तेती इतनी खराब हो चुकिह ऒता नी सकते हैं बटाणा हमारे कई साति हमतार चुक है आत्मत्य कर σας अब तक सथृ करGMि ईपशाय साय कि जो पूर विध्यारती में आसे तो मोत के गाट उतर चुके आर्थिक तंगी की चलते लेकिन ये सरकार हमारी बिल्कुल भी ने सुन रही है, सरकार आती है, कमेटी बनाती है और कमेटी के नाम पर बस आगे-ागे हमको इसी तरीके से हमको पास साल पूरा करके और चली जाती है, पहले भी दिया था इससे, पहले दिल्ली भी गए जेपूर गए लेकिन अबी तक हमारी किसी परकार से सुनवाई नहीं हो रही है। तो सरकार की तरफ से पाच रुपे की राशी भी उसके पास नहीं पहुशती है। हम कलेक्टर महोदे से मिलने आये हैं, हम मुक्य मंतरी, उपमुक्य मंतरी और बीडी गल्ला जी जो हर सवीधा कमेटी के अध्यक्स हैं, उनको उनके नाम हम भी क्यापन परेसित करने आये हैं।